जय हिंद बच्चों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Doon IDA में। तो बच्चों, मैं विशाल गुप्ता जीएस फैकल्टी आपके सामने आज लेकर आया हूँ जीएस का एक मॉक टेस्ट पेपर। उम्मीद कर रहा हूँ बच्चों की जैसे जैसे पेपर नज़दीक आ रहा है आप अपनी प्रिपरेशंस बहुत बेहतर और ज़्यादा अपना समय पढ़ाई को दे रहे होंगे। अभी मैं जो मॉक टेस्ट पेपर आपके सामने लेकर आया हूँ, it will be very beneficial, useful for you. आप में से जो भी बच्चे ऐसे हैं जो हमारे इस मॉक टेस्ट पेपर को ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको एक लिंक दिख रहा होगा, उस लिंक में जाके आप हमारा ये मॉक टेस्ट पेपर अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं जीएस से संबंधित आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर के बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो बच्चों, आपके सामने यहाँ पर एक क्वेश्चन है, the seasonal reversal of winds is the typical character. ध्यान रखें, आपने ये चीज, ये reversal, seasonal reversal of the winds, तो ये चीज आपने ओशन करंट्स में भी सुनी होगी और इंडियन मानसून में भी आपने सुना होगा कि पूरे विश्व में केवल इंडियन ओशन ही एक ऐसा समुद्र है जहां पर डायरेक्शन उसका दिशा चेंज हो जाती है और वो दिशा चेंज होने का कारण है मानसून। ठीक है, ध्यान दें कि <clears throat> जो इंडियन ओशन है, this is India, ठीक है, ये इंडियन ओशन है। तो इंडियन ओशन में जो दिशा है वो पहले होती है साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की तरफ, जिसे हम साउथ वेस्ट मानसून कहते हैं, और बाद में ये अपनी दिशा को चेंज कर लेता है। गर्मियों में साउथ वेस्ट से आता है और सर्दियों में ये नॉर्थ ईस्ट से वापस जाता है। तो Indian Ocean is the only ocean in the world, ये एक ऐसा समुद्र है जहां पर जलधारा जो है अपनी दिशा चेंज करती है, विंड्स अपने डायरेक्शन को चेंज कर लेते हैं। तो उन्होंने ये पूछा है कि ये सीजनल रिवर्सल जो है विंड्स का, तो ये किसका कैरेक्टर है? तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? मानसून क्लाइमेट का, क्योंकि जो मानसून आता है तो साउथ वेस्ट डायरेक्शन यानी कि साउथ वेस्ट मानसून गर्मियों में, और सर्दियों में इसी मानसून को आप क्या कहते हैं? नॉर्थ ईस्ट मानसून। ठीक है, चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, उन्होंने बोला है कि इनमें से ट्रॉपिकल सवाना रीजन का कैरेक्टर कौन सा होगा। बेटा देखो, ट्रॉपिकल सवाना यहां पर वर्ड है, तो ट्रॉपिकल का मतलब क्या होता है? उष्णकटिबंध, यानी कि ट्रॉपिक्स के बीच में, और यहां पर उन्होंने सवाना वर्ड बोला है, तो ध्यान रखना सवाना मतलब होता है एक प्रकार की ग्रासलैंड, और ऐसी जगह, ऐसा एरिया जहां पर वर्षा 80 से 150 सेंटीमीटर होती हो। आपने जब <clears throat> climate of world, climate of India पढ़ा हो तो वहां पर आपने ये वर्ड सुना होगा, 80 से 150 सेंटीमीटर की बारिश जहां पर होती है, जहां पर टेम्परेचर करीब 25 डिग्री सेल्सियस रहता हो, यानी कि हाई टेम्परेचर रहता हो, या फिर आप कह सकते हैं जैसे Sudan type of climate, Sudan में पाया जाने वाला जो क्लाइमेट है, ठीक है, जो आपका ट्रॉपिकल, जहां पर tropical wet and dry climate, tropical wet and dry, क्यों? क्योंकि यहां पर जो बारिश होती है और, और जो टेम्परेचर है वो दोनों ही एवरेज हैं। यहां पर आप देख सकते हैं मैंने लिखा है वेट एंड ड्राई, यानी कि, अ, मॉनसून की तरह है ये, लेकिन मॉनसून क्यों नहीं बोलते हैं? मॉनसून में बारिश फिक्स होती है आना, लेकिन इस प्रकार के क्लाइमेट में बारिश का फिक्स होना संभव नहीं है, ठीक है। इसमें डेफिनेट नहीं है कि बारिश कब होगी, होगी लेकिन बारिश कब होगी ये डेफिनेट नहीं है। तो ये जो आपका ट्रॉपिकल सवाना है ये किससे मेल खा रहा है बेटा? A definite dry wet season, यानी कि जहां पर बारिश होगी, कब होगी ये फिक्स नहीं है लेकिन होगी जरूर। तो यानी कि ड्राई और वेट सीजन जहां पर आता हो वो ट्रॉपिकल सवाना का कैरेक्टर है। अब देखो यहां पर उन्होंने लिखा है बारिश बारह महीने, तो बेटा ये अगर एवरग्रीन होता तो आंसर अल्फा हो जाता। फिर उन्होंने बोला रेनफॉल इन विंटर, तो वो आपका मेडिटेरेनियन सी का, ये कैरेक्टर किसका है? मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट का। ये कैरेक्टर किसका है? एवरग्रीन टाइप ऑफ क्लाइमेट का। एक्सट्रीमली शॉर्ट ड्राई सीजन, ये क्लाइमेट कहां कहां है? जहां पर डेजर्ट हो, जहां पर एरिड एरिया हो, शुष्क एरिया हो। तो मैंने तीनों बाकी ऑप्शन का भी मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दिया है कि इसका आंसर ए, बी या सी क्यों नहीं होंगे, तो इससे क्या है आपको काफी हेल्प मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे आप देखें, उन्होंने एक आसान क्वेश्चन दिया है। वायुमंडल हमारी पृथ्वी के चारों तरफ एक एयर यानी कि एटमॉस्फेयर, वायु का एक ब्लैंकेट है, लेयर है। तो इस वायुमंडल को हमने स्टडी करके क्लासिफाई किया है अलग-अलग लेयर में, जिसमें सबसे पहली लेयर का नाम है स्ट्रेट, ट्रोपोस्फेयर, क्षोभमंडल। पहली लेयर आती है ट्रोपोस्फेयर, फिर स्ट्रेटोस्फेयर, फिर मीजोस्फेयर, फिर आयनोस्फेयर, थर्मोस्फेयर, एक्सोस्फेयर। तो ये आपकी एटमॉस्फेयर की सारी लेयर्स हैं। तो यहाँ पे उन्होंने अरेंज करने के लिए बोला हुआ है। तो अरेंज जब आप करेंगे असेंडिंग ऑर्डर में, यानी कि नीचे से ऊपर बढ़ते हुए क्रम में, तो सबसे पहले ट्रोपोस्फेयर, ठीक है, थर्ड, देन फोर्थ, थ्री, फोर, पहले थ्री आएगा फिर फोर आएगा, उसके बाद टू और फिर वन। तो three four two one delta option में आ रहा है, तो आंसर आपका डेल्टा। बहुत इजी है, तो क्वेश्चन डायरेक्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि इनमें से कोरल आइलैंड, अब यहां पे बच्चे कंफ्यूज होंगे, ध्यान रखना, भारत में अंडमान निकोबार आइलैंड है, ठीक है, ये अंडमान निकोबार आइलैंड हो गया आपका, ये आपका लक्षद्वीप हो गया, ये लक्षद्वीप हो गया, ठीक है। एक उन्होंने पूछा है न्यू मोरे, तो न्यू मोरे आइलैंड बेटा यहां पर है, ये आपका बांग्लादेश सुंदरबन डेल्टा, हालांकि अब ये डूब चुका है, लेकिन ये न्यू मोरे आइलैंड किसी वक्त किसी जमाने में इंडिया बांग्लादेश के बीच में डिस्प्यूटेड आइलैंड था। अब ये न्यू मोरे आइलैंड, ये आपका लोकेशन मैंने आपको बता दी, अंडमान एंड निकोबार ये आ गया आपका, और लक्षद्वीप ये आ गया। अब आपसे पूछा गया है कि कोरल आइलैंड, ध्यान रखें जो मूंगा चट्टाने हैं, मूंगा चट्टाने चारों जगह पाई जाती हैं, लेकिन उन्होंने बोला है कि जो कंप्लीटली मूंगा चट्टान से बना है, तो ध्यान रखना उसमें इसका आंसर होगा लक्षद्वीप। लक्षद्वीप जो है ये कंप्लीटली एटॉल है, इट इज एन एटॉल, और एटॉल मतलब ये कंप्लीटली मूंगा चट्टानों से बना है, जबकि बाकी जगहों में क्या है, इसके तट पर मूंगा चट्टाने पाई जाती हैं, जबकि उन्होंने बोला है कोरल आइलैंड जो पूरा ही कोरल से बना है, मूंगा चट्टानों से बना है, ठीक है ना, इसलिए इसका आंसर बेटा डेल्टा होगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने इजी है। उन्होंने बोला है कि इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। बेटा देखो जो गरजट की पहाड़ियां हैं ये आपने देखा होगा उड़ीसा में है, ठीक है, बिल्कुल सही मार्क है। मांडव की पहाड़ियां जो हैं ये महाराष्ट्र में नहीं है बेटा, गुजरात में है। कहां पर है? गुजरात में, ठीक है। तो अब हमें सेकंड में ही एक ऑप्शन मिल गया, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो गया? ब्रावो, क्योंकि उन्होंने क्या पूछा था, करेक्टली मैच नहीं है, तो बाकी आगे जाने की जरूरत ही नहीं है हमें। ओके, नेक्स्ट अगला प्रश्न है आपके सामने। उन्होंने बोला है कि यहां पर एक तरफ शहर और उसके किनारे जो नदियां, जो नदियां बह रही है, यानी कि शहर जिस नदी पर स्थापित है। अब आप ध्यान दें जो बैतूल है, बैतूल ये एमपी में मुल्ताई आपने जगह सुनी होगी जहां से तापी नदी निकली है, ठीक है, तो बैतूल जो है तापी नदी के किनारे हो गया। जगदालपुर छत्तीसगढ़ में है। अब छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करें तो छत्तीस इंद्रावती आपने सुना होगा, इंद्रावती नदी, तो ये छत्तीसगढ़ से बहती है, तो इसका टू का वन हो गया आपका, बी का वन। ऐसे ही जबलपुर, तो आपने देखा होगा जबलपुर जो है नर्मदा नदी, नर्मदा नदी, और आपने सुना है उज्जैन जो है शिप्रा नदी के किनारे है। तो आपके सामने ऑप्शन आ गए, ऑप्शन में आ गया आपका फोर वन टू थ्री, और फोर वन टू थ्री केवल ब्रावो ऑप्शन में आ रहा है, तो आंसर इसका बेटा ब्रावो हो गया। ओके, चलिए अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सी नदी जो है अमरकंटक से निकली है। तो आप ध्यान दें, मैंने आपको बताया था कि अगर ये मैकाल रेंज आपने पढ़ी, मैंने आपको ज्योग्राफी में बताया था मैकाल की जो पहाड़ियां हैं यहां से रेडियल पैटर्न में तीन नदियां निकलती हैं, एक उत्तर दिशा की तरफ बहने वाली सोन नदी, एक पूरब दिशा पश्चिम दिशा की तरफ बहने वाली नर्मदा नदी, और एक पूरब दिशा की तरफ बहने वाली महानदी। ठीक है, ये मैंने आपको पढ़ाया था। तो ध्यान दें जो नर्मदा नदी है ये मैकाल की पहाड़ियों में ही इसमें सबसे ऊंची चोटी का नाम है अमरकंटक। तो अमरकंटक से ही नर्मदा नदी का उद्गम स्थल उद्गम हुआ है, और ये अमरकंटक ही वही फेमस जगह है जहां पे आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा कि इसी अमरकंटक के किनारे हर्षवर्धन को पुलकेशिन सेकंड नाम के राजा ने, चालुक्य वंश के राजा ने डिफीट किया था, आपको अगर याद हो सिक्स ट्वेंटी एडी में। तो आपको जब जीएस की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको लिंक करना भी आना चाहिए कि भाई अगर हम ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं और वहां पर कोई टर्म अगर हिस्ट्री से संबंधित है, पॉलिटी से संबंधित है, तो वो सारी चीजें रिकॉल हो जानी चाहिए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। इसका आंसर हो गया चार्ली।
उन्होंने इनमें एक तरफ आपको देखो बेटा लेक्स दिए हैं और आपसे पूछा गया इनमें से एक करेक्टली मैच बताना है। अब आप देखो जो लोनार लेक है ये बेटा महाराष्ट्र में फेमस लोनार लेक आपने सुना होगा, अ क्रेटर लेक, ठीक है। अच्छा नक्की लेक, जो नक्की लेक है बेटा ये राजस्थान में है, ठीक है। कोलेरू पुलिकट, अब देखो पुलिकट आंध्र प्रदेश में है, ये तमिलनाडु आंध्र प्रदेश के बॉर्डर में आपने देखा होगा, और जो कोलेरू है ये आपका आंध्र प्रदेश में। तो अब उन्होंने क्योंकि एक ही करेक्टली मैच दिया था और मैंने बाकी के ऑप्शन भी बता दिए हैं, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो गया, चार्ली, ठीक है। तो मैंने आपको जब लेक्स कराए थे, याद करो टाइप्स ऑफ लेक, तो मैंने आपको झीलों के बारे में सिर्फ ये नहीं बताया था कि कौन-कौन सी झीलें कहां-कहां पर हैं, मैंने ये तो लिस्ट आपको दी थी, ये तो बहुत कॉमन है, पर मैंने आपको लेक का क्लासिफिकेशन भी बताया था। Crater lake, deltaic lake, lagoon lake, glacial lake, wind made lake, tectonic lake आपने उस समय पढ़ा था, ठीक है। चलिए, तो मैं आपको ये चीजें इसलिए बता रहा हूं कि आपको चीजें रिकॉल भी हो कि हम जब यहां पर हमने पढ़ा था तो हमने डिटेल में सभी प्रश्न, सभी मैटर कंसेप्ट्स क्लियर करे थे, ओके। तो <clears throat> नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आपका है, इनमें से सबसे ऊंचा वाटरफॉल जलप्रपात कौन सा है। तो ध्यान रखें बेटा, इसमें आपको जलप्रपातों के बारे में ये ध्यान रखना है कि इनकी हाइट, अभी तक आप क्या कर रहे थे कि कौन सा जलप्रपात कहां पर है, ठीक है, लेकिन अब आपको ये भी ध्यान रखना है कि जलप्रपातों के हाइट भी आपको ध्यान रखनी है। तो ध्यान रखना कुचिकल जो फॉल्स है ये 455 मीटर ऊंचा है और बाकी सबकी हाइट किसी की 300 है तो किसी की 250 है। सबसे ऊंचाई से गिरने वाला जो वाटरफॉल है वो कौन सा है बेटा, कुचिकल, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, डेल्टा। ओके, अगर आपसे कोई पूछे कि बताओ <clears throat> जो बरहे पानी है या फिर जॉग फॉल्स है, तो आपने सुना होगा छत्तीसगढ़ में सिमलीपाल, ये उड़ीसा में सिमलीपाल, वहीं पर बरहे पानी है। जॉग फॉल्स आपने सुना होगा कर्नाटका में है, मीनमुत्ती केरला में है। तो ये सब आपको ऑप्शन जब आपके सामने आते हैं तो आप कोशिश ये करा करें कि क्वेश्चन पेपर में आंसर निकालने के अलावा बाकी के जो तीन ऑप्शन होते हैं उनकी भी जानकारी आपको हो, तो इसका मतलब आपकी पढ़ाई का लेवल धीरे-धीरे इंप्रूव हो रहा है। सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना है, क्वेश्चन सॉल्व करने के साथ-साथ आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि आंसर पता होने के साथ-साथ अलॉन्ग विद द आंसर बाकी के ऑप्शन इसके आंसर क्यों नहीं है उसका कारण भी आपको पता हो, तो इसका मतलब आपकी नॉलेज का दायरा बढ़ा है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, the confluence point of Alaknanda and Bhagirathi is. अब आप ध्यान दो, हमने गंगा नदी प्रणाली पढ़ी थी उत्तराखंड में, ठीक है। तो उत्तराखंड से जो गंगा नदी हमने हमने सबसे पहले पढ़ा था अलकनंदा बद्रीनाथ से, विष्णु गंगा, धौली गंगा, माणा और नीति पास से। उसके बाद आगे चल करके हमने पढ़ा था कि केदारनाथ से आने वाली मंदाकिनी और फिर भागीरथी आती है आपकी गंगोत्री से, और ये आपकी देवप्रयाग में जाकर के मिल जाती है। तो देवप्रयाग में भागीरथी, और अलकनंदा दोनों का संगम होता है देवप्रयाग में, और तब जाकर के आगे चल करके इस इस नदी को गंगा नाम दिया जाता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है अलकनंदा और भागीरथी का जो कॉन्फ्लुएंस है वो कहां पर है, तो इसका आंसर है देवप्रयाग, ठीक है ना, क्योंकि रुद्रप्रयाग में तो बेटा क्या है, मंदाकिनी और अलकनंदा का कॉन्फ्लुएंस हो गया। ओके, विष्णु प्रयाग ये वाला हो गया, ये विष्णु प्रयाग है, कहां पर, जहां पे धौली गंगा, विष्णु गंगा और आपकी अलकनंदा मिलते हैं। उसके बाद फिर आपकी मैंने आपको बताया था नंदाकिनी, नंदप्रयाग, और फिर कर्णप्रयाग में आपकी पिंडर नदी आकर मिलती है। तो पिंडर नदी अलकनंदा से कर्णप्रयाग में मिलती है, विष्णु प्रयाग में ये, रुद्रप्रयाग में ये और देवप्रयाग में ये। तो मैंने पूरा डायग्राम आपको रिवर, इंडियन रिवर सिस्टम में पढ़ाया था, तो जिन बच्चों ने पढ़ा था उनके लिए बहुत ईजी, सारे ऑप्शन आपके समक्ष एकदम रिकॉल हो जाएंगे। अगला, अगला प्रश्न है, <clears throat> Union Public Service Commission may agree to serve the needs of the state. अब आपसे क्वेश्चन यहां पर यह नहीं पूछा है कि यूपीएससी का फंक्शन बताओ, यूपीएससी के फंक्शन में थोड़ा यह पूछा गया है कि ये राज्य की जरूरतों को भी पूरा कर सकती है, कि हामी भर सकती है, लेकिन किसके कहने पर? तो अब ऑप्शन देख लेते हैं। मुख्यमंत्री के कहने पर, नो। इलेक्शन कमीशन के कहने पर अगर राष्ट्रपति ने अप्रूवल दे दिया हो, ठीक है, let's see. On the request of governor, प्रधानमंत्री के कहने पर, नहीं। On the request of the governor with approval of the president, yes बेटा, अगर राज्य में गवर्नर कहे यूपीएससी से राष्ट्रपति के अप्रूवल के बाद, तो यूपीएससी जो है राज्य की जरूरतों को पूरा करने के लिए भी आगे आ सकती है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बेटा डेल्टा। ध्यान रखें, हम, हमने यूपीएससी और एसपीएससी ये दो आयोग हमने पढ़े थे, ठीक है। आर्टिकल 315 में इन दोनों के बारे में दिया हुआ है, और मैंने आपको यह भी बताया था एक ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन भी बनाई जा सकती है, ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन का भी गठन किया जा सकता है। इसमें नंबर ऑफ जो मेंबर्स होते हैं वो फिक्स नहीं होते, आधे से ज्यादा मेंबर जो होते हैं दोनों में 10 साल से ज्यादा अनुभव वाले होते हैं, आपको उन्हें मेंशन किया था। कार्यकाल 6 साल या 65 साल का होता है, यहां पर 6 साल या 62 साल का। तो चीजें शायद क्लियर हो रही होंगी। मैंने जब आपको पॉलिटी पढ़ाई थी तो मैंने दोनों का पूरी डिटेल में आपको आयोगों के बारे में वर्णन किया था। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा आर्टिकल है जिसके बाद जिसमें लिखा गया है कि पब्लिक सर्विस कमीशन के सदस्यों को हटाया जा सकता है। अब देखो बच्चों, आर्टिकल 315 मैंने आपको अभी बताया, इसमें यूपीएससी और एसपीएससी के बारे में दिया गया है। आर्टिकल 316 में लिखा गया है कि आधे से ज्यादा सदस्य 10 साल के अनुभव वाले होंगे, ये ध्यान रहेगा। आर्टिकल 300 18 में इनके रेगुलेशन ऑफ सर्विस के बारे में दिया हुआ है, रेगुलेशन ऑफ सर्विस यानी कि इनकी सेवाओं को के रेगुलेशन के नियम। तो आर्टिकल 317 बचा, तो इसी में इनके रिमूवल के बारे में लिखा हुआ है। यहां पर उन्होंने पूछा क्या है, पब्लिक सर्विस कमीशन के जो सदस्य हैं उनके रिमूवल का प्रावधान कहां दिया है, तो आर्टिकल 317 में। मैंने आपको बाकी आर्टिकल्स के बारे में भी मेंशन कर दिया है कि आपको याद होने चाहिए कि बाकी आर्टिकल्स ऑप्शन में जो दिए गए हैं वो आंसर क्यों नहीं है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है, a member of state public service commission may be removed by. अब देखो इन, इन आयोगों के सदस्यों को रिमूव कैसे किया जा सकता है। ऑप्शन देखते हैं, गवर्नर के द्वारा। अब आप ध्यान रखो यूपीएससी और एसपीएससी में मैंने आपको बताया था इनका अपॉइंटमेंट भले ही इधर राष्ट्रपति करता होगा इधर गवर्नर करता है, लेकिन जब रिमूवल की बात आती है तो बेटा रिमूवल में मैंने आपको बोला था दोनों जगह ही प्रेसिडेंट रिमूव करेगा, ठीक है। तो अब इसलिए आंसर इसका अल्फा नहीं होगा, ब्रावो नहीं होगा, क्योंकि गवर्नर का इसमें रिमूवल में कोई रोल नहीं है। अब आपके ऑप्शन बचे क्या, अच्छा डेल्टा भी नहीं हो सकता क्योंकि यहां भी गवर्नर बोल दिया, तो जब गवर्नर आएगा ही नहीं तो बचा ऑप्शन क्या, केवल चार्ली। यस, प्रेसिडेंट के द्वारा ही रिमूव होते हैं अगर सुप्रीम कोर्ट ने इंक्वायरी कर ली हो तो, ये कंडीशन है। एक बार प्रश्न ये भी आया था, क्या बिना सुप्रीम कोर्ट के इंक्वायरी के भी राष्ट्रपति निकाल सकता है? यस, रिमूव कर सकता है, लेकिन उसकी कंडीशन क्या है, अगर वो साउंड माइंड का ना रहा, बैंकरप्ट हो गया, यानी कि डिस्चार्ज इंसॉल्वेंट हो गया, भारत का नागरिक नहीं रहा, तो ये कुछ ऐसी कंडीशन है जिसमें सुप्रीम कोर्ट की भी इंक्वायरी की आवश्यकता नहीं है। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़े। अगला प्रश्न है आपके सामने, which of the following is the correct is correct about Union Public Service Commission of India. अब वही केंद्र लोक सेवा आयोग से संबंधित आपको सही कथन ढूंढना है। अब इसमें बोला हुआ है कि it supervises state public service commission, तो ध्यान रखना आर्टिकल 315 में लिखा हुआ है केंद्र के लिए यूपीएससी और स्टेट के लिए एसपीएससी होता है, तो यूपीएससी का स्टेट से कोई लेना देना नहीं है, इजंट इट? पहला ऑप्शन गलत हो गया। तीसरा ऑप्शन देखते हैं, इसके सारे सदस्य यूपीएससी में केंद्र में सारे सदस्य एसपीएससी से लिए जाते हैं, नहीं, ऐसा मैंने आपको पढ़ाया ही नहीं कि केंद्र में सारे मेंबर्स राज्य से आएंगे, ऐसा नहीं है। चौथा ऑप्शन, ये अपनी जो गाइडलाइंस हैं वो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, नहीं बेटा, यूपीएससी को के मेंबर को राष्ट्रपति अपॉइंट करता है तो अपनी ये रिपोर्ट भी किसको देंगे, राष्ट्रपति को देंगे। तो इसमें आंसर ना तो अल्फा है, ना चार्ली है, ना डेल्टा है, ब्रावो बचा है जिसमें लिखा है it has nothing to do with state public service commission. Yes, UPSC का एसपीएससी से कोई लिंक नहीं है। Link in the sense UPSC अपने काम करती है, एसपीएससी अपने काम करेगी, दोनों एक दूसरे के काम में दखल नहीं देते हैं। ठीक है, चलिए देखिए क्वेश्चन थोड़े डिफरेंट भी हैं, क्वेश्चन थोड़े मॉडरेट भी हैं, कुछ इजी भी हैं, कुछ टफ भी हैं। आपका दिमाग चर्न करने के लिए मैंने कुछ आपके कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस भी इसमें डाले हुए हैं। अगला प्रश्न है यूपीएससी जो है <clears throat> इट सबमिट्स इट्स रिपोर्ट। अभी तो मैंने आपको बता ही दिया है कि अपनी रिपोर्ट किसको देते हैं, राष्ट्रपति को। तो ये तो खैर आपका बहुत इजी डायरेक्ट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट उन्होंने यहां बोला है which region of the country conferred special status under article 371। ठीक है, अब देखो ध्यान दे बच्चों, आपने सुना था एक आर्टिकल 370 जम्मू कश्मीर को, जे एंड के को स्पेशल स्टेटस का दर्जा दिया जाता था, और वो स्पेशल स्टेटस क्या होता था, जम्मू कश्मीर का अपना खुद का कॉन्स्टिट्यूशन हुआ करता था। क्या हुआ करता था? अपना खुद का संविधान। तो अब अगर मैं आपसे स्पेशल स्टेटस की बात करूं, स्पेशल स्टेटस, तो स्पेशल स्टेटस हमने भारत के कुछ और अन्य राज्यों को भी दिया हुआ है, लेकिन ये स्पेशल स्टेटस जम्मू कश्मीर की तरह नहीं है। यहां पर हमने आर्टिकल 371, 371 A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, हमने भारत के कुछ चुनिंदा राज्यों को वहां के विकास के लिए, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक विकास के लिए, डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि वो आपके पिछड़े एरियाज हैं, बैकवर्ड एरियाज हैं, जनजातियों वाले इलाके हैं, तो ऐसे इलाकों को, ऐसे एरियाज को, अ, इंप्रूव करने के लिए, उनका ध्यान रखने के लिए, उनके लिए कुछ स्पेशल प्रोविजंस, नियम का प्रबंध करने के लिए हमने ये कुछ आर्टिकल्स अपने संविधान में मेंशन किए हुए हैं। तो यहां पर यह पूछा गया है कि ये जो स्पेशल स्टेटस है अंडर आर्टिकल 371 जे, तो किस राज्य को दिया गया है? तो ध्यान रखना आर्टिकल 371 जे में हमने जो है, अ, हैदराबाद और कर्नाटका इनको दिया हुआ है। किसको दिया बेटा? हैदराबाद और कर्नाटका, क्योंकि जो नागालैंड वाला है ये 371 ए में आता है। किसमें आता है बेटा? 371 ए। वहीं पर अगर आप महाराष्ट्र एंड गुजरात की बात कर, महाराष्ट्र एंड गुजरात की बात करेंगे, लद्दाख की बात करेंगे, तो लद्दाख इसमें नहीं है। ठीक है, लद्दाख इसमें नहीं है। आपने 371 आर्टिकल में मैंने आपको नोट्स में मेंशन किया था कि 371 से लेकर जे तक कौन से राज्य को किसमें दर्जा दिया गया है। ठीक है, नागालैंड है, मणिपुर है, महाराष्ट्र है, कर्नाटका है, है ना, इस तरह से उड़ीसा है। तो हमने हर रा-, चुनिंदा राज्यों को अलग-अलग आर्टिकल के क्लॉज में उसको स्पेशल प्रोविजन देने की बात कही है। तो आपको ये सारे आर्टिकल याद करने के लिए बच्चों ने कुछ शॉर्ट फॉर्म्स भी बनाए हैं, वो शॉर्ट फॉर्म्स आप याद कर सकते हैं, क्लास में मैंने आपको मेंशन किया था। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। ये आप टफ मत समझिए, आपको डायरेक्टली इसमें थोड़ा सा मैटर रीड करना होता है। अगला आपका ज्योग्राफी का प्रश्न है, उन्होंने आपसे पूछा है what is the difference between asteroids and comets. तो पहला उन्होंने बोला है कि जो एस्ट्रॉइड्स हैं ये छोटे रॉकी प्लेनेटॉइड्स हैं, यानी कि क्षुद्र ग्रह हैं, जबकि जो कॉमेट्स होते हैं ये फ्रोजन गैसेस होते हैं जिसमें कुछ पत्थर और कुछ धातु उसके अंदर मिलते हैं। ठीक है, पहली स्टेटमेंट हमें सही लग रही है। दूसरा कह रहा है कि एस्ट्रॉइड्स जो हैं ये हमें मिलते हैं जुपिटर और मार्स की कक्षा के बीच में। बिल्कुल सही बात मैंने आपको कॉस्मोलॉजी में पढ़ाई थी कि मार्स और जुपिटर के बीच में पाई जाने वाली हेवनली बॉडी को हम एस्ट्रॉइड बेल्ट कहते हैं। तो ये मार्स और जुपिटर के बीच में मिलते हैं। उन्होंने बोला comets are found mostly between Venus and Mercury, ये गलत हो गया। कॉमेट्स के लिए मैंने ऐसा नहीं बोला था कि ये मरकरी और वीनस के बीच में मिलते हैं। Comets are millions of comets मैंने आपको सोलर सिस्टम के बाहर बताया था, जो हीलियोस्फीयर था, जिसमें जिसको ऊर्ट क्लाउड मैंने आपको नाम दिया था। तो ये आपकी सेकंड स्टेटमेंट जो है यहां से गलत हो गई, ठीक है। तीसरा, comet show a perceptible growing tail while asteroids don't. Yes, तीसरी स्टेटमेंट भी सही है। जो कॉमेट्स होते हैं इसमें ये जमी हुई गैसेस का भंडार है, और ये कॉमेट्स जब सूरज के नजदीक से गुजरते हैं तो सूरज से निकलने वाली जो ऊष्मा है, जो एनर्जी है, वो इन गैसेस को मेल्ट करती हैं और ये गैसेस ग्लो करती हैं, और पीछे ये एक टेल, एक पूंछ छोड़ती हुई चली जाती है, तो एक ग्रोइंग टेल हमें कॉमेट में दिखती है। इसी वजह से इसको पुच्छल तारा भी कभी-कभी संज्ञा दी जाती है। जबकि एस्ट्रॉइड में ऐसा कुछ नहीं है। एस्ट्रॉइड्स तो आपके मार्स और जुपिटर के बीच में ही रिवॉल्व कर रहे हैं, ठीक है ना, ये ग्लो नहीं करते। तो अब क्योंकि पहली और तीसरी स्टेटमेंट सही है तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों ब्रावो, ठीक है। चलिए अगले आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है बेटा, which which of the following, uh, which of the planet has the largest number of natural satellites और मून्स। अब देखो आप ध्यान दें कि जो जुपिटर है इसकी 80 सैटेलाइट्स हैं, ठीक है, मार्स की 2 सैटेलाइट है, सैटर्न की 83 सैटेलाइट्स हैं और वीनस की कोई भी सैटेलाइट नहीं है। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा बच्चों? चार्ली, ठीक है ना, इजी क्वेश्चन था आपका। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि which of the following countries is not a founding member of OPEC. तो ध्यान दें जो ओपेक है इसकी फुल फॉर्म है ऑयल पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्री। ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन 1960 में बनी थी, जिसमें अल्जीरिया इसका मेंबर 1969 में बना था, जबकि इसके ये तीनों इसके फाउंडिंग मेंबर हैं, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बच्चों अल्फा, ठीक है। ये इकोनॉमिक्स का पार्ट है, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं भी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। ओपेक जो है इसके हेडक्वार्टर्स भी आपको पता होना चाहिए, वियना में है, ठीक है, ऑस्ट्रिया में। तो आपको अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं को लेकर के मैंने अलग से एक वीडियो जो है बनाई हुई है, वो आप वीडियो चेक कर सकते हैं। उसमें मैंने अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से संबंधित जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्य मेंशन किए हुए हैं, ठीक है ना, उसको आप अलग से आप मेरी वीडियो चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट, इसके बाद यहां आपसे पूछा गया है कि कन्वेक्शनल रेनफॉल, जो कन्वेक्शन रेनफॉल है it occurs during pre monsoon summer in India. अब ये कन्वेक्शन रेनफॉल को आप हिंदी में कहते हैं संवहनीय वर्षा। तो ध्यान दें, जब संवहनीय वर्षा होती है तो ये डिपेंड होती है टेम्परेचर पे। टेम्परेचर अगर ज्यादा होगा तो बच्चों इवेपोरेशन भी ज्यादा होगा, इवेपोरेशन के ज्यादा होने से वाटर वेपर ऊपर जाएगा तो कन्वेक्शन करंट्स बनेंगे, और जब कन्वेक्शन करंट्स बनेंगे ऊपर जाकर के, ये कन्वेक्शन करंट्स एल्टीट्यूड में ऊपर जाके ठंडे होंगे, कंडेंस होंगे, बारिश बनेंगे, बादल बनेंगे, बादल बनेंगे तो बारिश होगी। तो ये कन्वेक्शन रेनफॉल इसको कहते हैं, क्योंकि ये कन्वेक्शन करंट की वजह से बनी है। तो ये pre monsoon summer in India है ना, ये मानसून के आने से पहले कन्वेक्शन रेनफॉल कभी-कभी हो जाती है। मैंने आपको जब इंडियन मानसून पढ़ाया था तो मैंने कहा था मानसून के आने से पहले भाई मई और जून के महीने में भारत में गर्मियां होती हैं। क्यों गर्मियां होती हैं? क्योंकि सूरज कर्क रेखा पे आ रहा होता है, जून में कर्क रेखा पे आ जाता है, तो गर्मी होने की वजह से प्रेशर लो हो जाता है, हवा हल्की होकर के ऊपर जाती है, ऊपर जाकर के कंडेंस होती है, कंडेंस होती है तो कभी-कभी ये छुटपुट बारिश कर देती है। तो ये प्री मानसून शावर्स होते हैं। तो ये प्री मानसून शावर कन्वेक्शनल तरीके से बनी है ना। तो पहली स्टेटमेंट इसकी सही हो गई जो कि गर्मियों में बनी। दूसरा कह रहा है कि such rains occur due to adiabatic cooling, ठीक है ना। तो अब ध्यान दें, ये भी सही है। ये एडियाबैटिक का मतलब होता है प्रेशर की वजह से, लो प्रेशर क्रिएट हुआ, लो प्रेशर ऊपर जाकर के ठंडा हुआ, कंडेंस हुआ और बादल बने और बारिश हो गई। तो बेटा क्योंकि इसका अल्फा और, और, और ए और आर दोनों सही हैं, यहां तक कि जो रीजन है वो इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बच्चों अल्फा। ठीक है, गॉट इट, समझ, समझ आई? मैंने आपको इंडियन मानसून में पढ़ाया था, आप मेरे इंडियन मानसून वाली वीडियो भी देख सकते हैं। नेक्स्ट, अगला प्रश्न आपके सामने है, उन्होंने बोला है Nifty is based upon 50 firms in India. अगला उन्होंने बोला है statement, Nifty is governed and regulated by the Reserve Bank of India, Nifty does not trade in mutual fund. ठीक है ना। तो अब उन्होंने बोला है कि इनमें से कौन-कौन से आपके स्टेटमेंट सही हैं। ओके, चलिए अब हम बात, अब हम बात कर लेते हैं इसमें कौन-कौन से स्टेटमेंट सही है। निफ्टी जो है आपने सुना होगा हमारे देश में स्टॉक एक्सचेंज जो है, इकोनॉमिक्स का टर्म है ये, इकोनॉमिक्स में आपने, मैंने आपको बताया था कि विश्व में जो स्टॉक एक्सचेंज है उनके नाम अलग-अलग हैं। जैसे यूएसए में स्टॉक एक्सचेंज को आप डाउ जोन्स कहते हैं, जापान में निप्पॉन, निप्पॉन बोलते हैं। तो इंडिया में स्टॉक एक्सचेंज के नाम है सेंसेक्स है, एमसीएक्स है, उन्हीं में से एक निफ्टी भी है। तो पहली स्टेटमेंट उन्होंने बोली है कि ये 50 फर्म्स के ऊपर बेस्ड है, बिल्कुल सही। 24 सेक्टर इससे जुड़े हुए हैं, ज्यादातर इसमें सेक्टर कौन से वाले हैं, फाइनेंस वाले हैं। ठीक है, अच्छा, निफ्टी को गवर्न किया जाता है या रेगुलेट किया जाता है आरबीआई के द्वारा। तो ये स्टेटमेंट इसकी गलत है बिकॉज इसमें सेबी और ministry of finance, ministry of finance RBI के साथ मिलके ये तीनों संस्थाएं निफ्टी को रेगुलेट करती है। तो सेकंड स्टेटमेंट गलत हो गई बेटा।
तीसरी स्टेटमेंट कह रहा है कि निफ्टी जो है ये म्यूचुअल फंड में ट्रेड नहीं करती। यस, ये स्टेटमेंट सही है क्योंकि निफ्टी जो है फाइनेंशियल मार्केट में ट्रेड करती है। तो इसकी पहली और तीसरी स्टेटमेंट सही है, दैट्स वाई आंसर हो जाएगा बच्चों इसका डेल्टा। ठीक है, तो अगर आप थोड़ा रेगुलर इकोनॉमिक टाइम्स में ये न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो शायद थोड़ा सा इकोनॉमिक्स को लेकर के आपकी जो पकड़ है वो कमांड अच्छी हो जाएगी। मैं आपको गाइड कर रहा हूं, इकोनॉमिक्स के लिए आपको अपना थोड़ा सा मैटर इकोनॉमिक टाइम्स जैसे न्यूज़पेपर पढ़ने चाहिए। नेक्स्ट, उन्होंने बोला है कि अगला प्रश्न है, which of the following statement is correct with reference to our solar system. अब देखो उन्होंने स्टेटमेंट नंबर ब्रावो से शुरू कर रहा हूं। The predominant element in the composition of earth is silicon, तो बेटा ये गलत है, ऑक्सीजन है। ठीक है, दूसरा कह रहा है sun contains 75% mass of the solar system, no, 99.9%। The diameter of sun is 190 times of that of earth, नहीं, 190 की जगह 109 है एक्चुअली में। तो तीन स्टेटमेंट तो गलत ही हो गई, तो बची कौन सी? एक, earth is the densest of all the planets, yes ये सही है। हमारे सोलर सिस्टम में Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, ये सारे प्लैनेट्स हैं। तो जिसमें से मैंने आपको बताया था कि शुरू के जो चार प्लैनेट हैं इनको इनर प्लैनेट्स या टर्शियल प्लैनेट्स कहते हैं और ये ज्यादा डेंस हैं, जबकि ये वाले कम डेंस हैं, और इन सब में अर्थ की डेंसिटी सबसे ज्यादा है। ओके, तो आपको शायद रिकॉल हो रहा होगा। चलिए अगला है, उन्होंने बोला है कि which of the following the government can influence private sector expenditure by, तो प्राइवेट सेक्टर के एक्सपेंडिचर को एल्योर करने के लिए, प्रभाव करने के लिए क्या हम कर सकते हैं। तो ध्यान देना, प्राइवेट सेक्टर पर फर्क कब कब पड़ेगा? जब भी सरकार टैक्स में कुछ इंक्रीमेंट या डिक्रीज करेगी, इसका प्रभाव प्राइवेट सेक्टर पे पड़ेगा। सब्सिडीज प्रोवाइड कराना प्राइवेट सेक्टर पे पड़ेगा बिल्कुल। उनको ग्रांट्स यानी कि उनको कुछ पैसा मुहैया कराना। मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसीज का मतलब जब सरकार, भारत सरकार जो है देश के लिए कुछ नीतियां लेकर आती है, जैसे मानो जीएसटी लेकर आई तो जीएसटी ने पूरे भारत पर असर डाला, तो ऐसी पॉलिसी जो पूरे भारत पर असर डालेंगी तो उसको मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसीज कहेंगे। तो यहां पर दिए गए चारों ही आपके ऐसे फैक्टर्स हैं जो प्राइवेट सेक्टर के एक्सपेंडिचर पर प्रभाव डालते हैं, इसलिए इसका आंसर मैंने आपको अल्फा दिया है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आपसे पूछा गया है कि WTO came into existence in the conclusion of the which round of GATT। अब ध्यान दें यहां पर, अच्छा सॉरी मेरा क्वेश्चन आपका डिफरेंट है। Which of the following are included in the category of direct tax in India. तो बेटा डायरेक्ट टैक्स का मतलब क्या होता है वो समझो पहले। डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स आपने इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा। ऐसा टैक्स जो जिस पर लगाया जाता है वही अगर पे करे तो वो होता है डायरेक्ट टैक्स। लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब होता है कि लगाया किसी और पे, दिया किसी और ने। एग्जाम्पल से समझते हैं भाई, मानो मैंने ये मार्कर लिया, ये मार्कर बनाया मैंने नहीं, मार्कर जिसने बनाया उस, उस पर टैक्स लगा, लेकिन ये मार्कर मैंने खरीदा तो पैसे तो मैंने पे करे, पैसे दिए मैंने, लेकिन टैक्स सरकार ने मेरे पर थोड़ा लगाया, टैक्स तो इसने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के ऊपर लगाया कि भाई जो मैन्युफैक्चरर था उस, उसके ऊपर टैक्स लगाया और दिया, पे किया मैंने, तो ये इनडायरेक्ट टैक्स हुआ। मैं अगर, अ, कोई भी कमोडिटी, कोई वस्तु बाजार से खरीदूंगा तो वो इनडायरेक्ट टैक्स हुआ। वहीं पर अगर मानो मेरी इनकम पर, मेरी वेल्थ, मेरी प्रॉपर्टी के ऊपर जो लगने वाला टैक्स है वो डायरेक्ट टैक्स है, क्योंकि वो मेरी प्रॉपर्टी पर लगा, मेरी इनकम पर लगा, मैंने पे किया। तो यहां पर डायरेक्ट टैक्स कौन-कौन से हैं? तो देखो जो कॉर्पोरेट टैक्स है, यानी कि कंपनी के ऊपर की इनकम पर, कंपनी की इनकम पर लगने वाला जो टैक्स होता है वो कॉर्पोरेट टैक्स है, ये भी डायरेक्ट टैक्स है। Tax on income, income tax भी डायरेक्ट टैक्स है। वेल्थ यानी कि मैंने कोई प्रॉपर्टी बेची, खरीदी, उस पर लगने वाला टैक्स, ये भी डायरेक्ट है। कस्टम ड्यूटी नहीं बेटा, कस्टम का मतलब होता है इंपोर्ट ड्यूटी जो होती है वो, वो इनडायरेक्ट टैक्स है। एक्साइज मतलब जो मैन्युफैक्चरिंग की चीज की कोई किसी भी वस्तु के उत्पादन पर लगने वाला जो कर होता है वो एक्साइज ड्यूटी होता है। तो इसका आंसर बेटा अल्फा है, पहला, दूसरा और तीसरा इसके डायरेक्ट टैक्स हुए। ओके, नेक्स्ट, यहां अब ये प्रश्न है डब्ल्यूटीओ, तो ध्यान देना जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है और ये है general agreement for trade and tariff. ध्यान दें, विश्व में वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की स्थापना जब हुई 1944 में, तो उसी समय इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की भी स्थापना करने की बात कही थी, लेकिन अमेरिका के विरोध की वजह से इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना नहीं हो पाई। फिर आगे चल करके कुछ देशों ने एक general agreement for trade and tariff नाम की संस्था बनाई थी, लेकिन इसी संस्था का नाम चेंज करके 1995 में जो है डब्ल्यूटीओ रख दिया गया था, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो पूछा गया है कि ये कौन सी कॉन्फ्रेंस में रखा गया था, तो ध्यान रखना मरकेश नाम की कॉन्फ्रेंस हुई थी। मरकेश एक जगह पड़ती है मोरक्को में, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डेल्टा। ओके, चलिए अगला है, आपसे पूछा गया है which one of the following countries is not a member of ASEAN. तो देखो ये जो आसियान है it is an association of South East Asian nation, जिसमें करीब करीब 10 मेंबर कंट्रीज हैं। कितनी मेंबर कंट्रीज हैं? 10 मेंबर कंट्रीज हैं। तो आपसे पूछा गया है जो इसका मेंबर नहीं है, तो ध्यान रखना India is not a member of India. हालांकि इंडिया 1992 से आसियान के संग जुड़ा हुआ है, पर यह इसका सदस्य नहीं है, ध्यान रखेंगे आप। ओके, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
सर्वे ऑफ इंडिया, तो बेटा आपसे पूछा गया survey of India is under the ministry of, तो इसका आंसर हो जाएगा साइंस एंड टेक्नोलॉजी। ठीक है, जो सर्वे ऑफ इंडिया या किसके अंडर में आती है? साइंस एंड टेक्नोलॉजी नाम के मंत्रालय के अंडर में। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है आपके सामने, article 249 of the Indian constitution deals with. तो आप ध्यान दें, मैंने आपको स्पेशल पावर्स ऑफ राज्यसभा जब कराई थी तो राज्यसभा की स्पेशल पावर जो है तीन बताई थी मैंने, एक आर्टिकल 67, एक आर्टिकल 249, एक आर्टिकल 312। आर्टिकल 249 में यह मेंशन किया था हमने कि राज्य की सूची में अगर कोई फेरबदल करना होगा तो वो राज्यसभा कर सकती है। तो यहां पर आप देखें राज्य की सूची के बारे में, देखो केवल इसी में दिया हुआ है, राज्य की सूची के मामलों में कुछ भी फेरबदल करने का विधायी शक्ति राज्यसभा की है, तो यही इसका आंसर भी हो गया बेटा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, पॉलिटी का क्वेश्चन है फिर से। आ, राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं आ, वह पब्लिक अकाउंट कमेटी में जाते हैं, एसोसिएटेड हैं, लेकिन पब्लिक अंडरटेकिंग्स, अच्छा, on estimate, members of committee on estimates are drawn entirely from the Lok Sabha. The Ministry of Parliament Affairs work under overall direction of Cabinet Committee. अच्छा, अब यहाँ थोड़ा सा जो डिटेल में है आपको हो सकता है थोड़ा कंफ्यूजन हो, क्योंकि काफी लंबी स्टेटमेंट है, मुझे भी पढ़ने में दिक्कत हो रही है, काफी लंबी स्टेटमेंट है, इसको मैं आसान भाषा में आपके सामने प्रस्तुत करता हूं। समझिए, मैंने आपको संसदीय समितियां पढ़ाई थी, तो पार्लियामेंट्री कमिटीज में मैंने आपको बताया था कि दो प्रकार की कमिटीज होती हैं, एक टेम्पररी और एक परमानेंट, एडहॉक कमेटी और स्टैंडिंग कमेटी। स्टैंडिंग कमेटी जो होती है वो छह प्रकार की होती है, उस छह में एक होती है फाइनेंशियल कमेटी। फाइनेंशियल कमेटी फिर तीन प्रकार की होती है, पब्लिक अकाउंट कमेटी होती है, एस्टिमेट कमेटी होती है एंड कमेटी ऑन पीएसयू, आपको अगर याद आया हो। ठीक है बेटा, तो यहां पर पहली स्टेटमेंट ये है कि पब्लिक अकाउंट कमेटी और पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी में जो मेंबर होते हैं उसमें राज्यसभा से भी सदस्य लिए जाते हैं, सही बात है। लेकिन जो एस्टिमेट कमेटी होती है उसमें सारे सदस्य लोकसभा से होते हैं। यस बेटा, पहली स्टेटमेंट यहां पर बिल्कुल सही है। एस्टिमेट कमेटी में 30 मेंबर लिए जाते हैं और सारे के सारे कहां से लिए जाते हैं? लोकसभा से। जबकि पब्लिक अकाउंट कमेटी और committee on public sector undertaking में 22 लोग होते हैं, जिसमें लोकसभा राज्यसभा दोनों से मेंबर आते हैं। अगला कह रहा है कि जो पार्लियामेंट्री अफेयर मिनिस्ट्री है वो किसके अंडर में काम करती है? Under the parliamentary affairs cabinet committee. ठीक है, यस, ये सही बात है। देखो जो भारत सरकार है, भारत सरकार में आपने वर्ड सुना होगा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, तो इतने सारे मंत्रालय हैं और इतनी बड़ी टीम प्रधानमंत्री की है, इस पॉसिबल नहीं है कि हर दिन हर मंत्री के साथ आप मुलाकात करो। तो हमने यहां पर एक व्यवस्था करी है कैबिनेट कमिटीज की। तो कैबिनेट कमिटीज जो होती हैं वो ओवरऑल वर्क को ऑर्गेनाइज करती है। तो जो कैबिनेट कमेटी पार्लियामेंट्री अफेयर्स की है वो पार्लियामेंट्री अफेयर मंत्रालय को जो है निर्देश देती रहती है। तो इसका मतलब ये मंत्रालय कैबिनेट कमेटी के अंडर में काम करता है। ये सेकंड स्टेटमेंट सही है। आपको मैंने नोट्स में, मैं आपको एक ग्रुप में मैंने एक नोट भेजा था जिसमें मैंने आपको आठ कैबिनेट कमिटीज के बारे में नाम उसका मेंशन किया था, अगर आप याद करो तो, आप भूल गए होंगे, ठीक है। Next, ministry of parliamentary affairs, यही वाली, यही मंत्रालय, ठीक है, nominates member of parliament on committee, council, board, commission etcetera set up by the government of India in various ministries. Yes बेटा, ये आपको एक नोट की तरह ध्यान रखना है, नोट्स हैं आपके, ये नोट्स हैं आपके, ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं और तीनों आप नोट्स की तरह याद कर सकते हैं। इसका आंसर डेल्टा है। ध्यान रखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा लेंदी है, इससे आपके पॉलिटी के और एक्स्ट्रा नोट्स बन सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The district collector reports to which office. तो ध्यान रखना यहां पर उन्होंने बोला हुआ है कि जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है तो यहां पर एक वरीयता होती है। जैसे चीफ मिनिस्टर आपने सुना होगा, चीफ मिनिस्टर के अंडर में आता है चीफ सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी के अंतर्गत नीचे आता है प्रिंसिपल सेक्रेटरी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी के नीचे आता है डिविजनल कमिश्नर्स, और डिविजनल कमिश्नर्स के नीचे फिर आते हैं आपके डीएम एंड डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स। तो इसका मतलब जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है वो अपनी रिपोर्ट किसको सौंपेगा? डिविजनल कमिश्नर को सौंपेगा, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बच्चों चार्ली। ओके, तो ये थोड़ा प्रशासन से जुड़ी हुई आपका तथ्य है, जीके का पार्ट है, ये आपको किसी किताब में नहीं मिलता है। Okay, which of the following correct correct sequence आपको बताना है प्राइम मिनिस्टर इंडिया। अब देखो भारत में जो प्रधानमंत्री हुए हैं तो मैं यहां पर मेंशन कर देता हूं, इंदिरा गांधी जी जो है 1966 से 77 और फिर 80 से 84, जवाहरलाल नेहरू 1952 से 64, जबकि मोरारजी देसाई जो बने थे वो 1977 से 79 बने थे और ये 79 से 80। ठीक है, तो मैंने आपको यहां पर सभी प्रधानमंत्री के कार्यकाल मेंशन कर दिए हैं। अब आपको बताना है कि इनका मिनिस्टर का करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर कौन-कौन पहले बना, उसके बाद एंड सो ऑन। तो अब आप देखेंगे तो सबसे पहले जवाहरलाल नेहरू बने, उनके बाद इंदिरा गांधी जी बनी, इंदिरा टू वन, उसके बाद आपका फिर मोरारजी देसाई, फिर चरण सिंह। तो इसका आंसर करेक्ट क्या हो जाएगा बच्चों? चार्ली। तो आपको अगर भारत के प्रधानमंत्री के कार्यकाल के समय समय अगर आपको याद है तो यह प्रश्न आपके लिए इजी हो जाता है।
नेक्स्ट, अगला प्रश्न आपके सामने है, sorry, the Indian constitution organise minorities. अब देखो भारत के संविधान में माइनॉरिटी शब्द की परिभाषा तो नहीं दी है, लेकिन माइनॉरिटी किस आधार पर है वो जरूर बताया गया है, और वो आधार है भाषा या धर्म। धर्म या भाषा के आधार पर माइनॉरिटीज को जो है घोषित किया जाता है। तो कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाषा है या, या धर्म है, दोनों है बेटा, ठीक है, परसेंटेज नहीं है, दोनों है। ओके, ध्यान रखेंगे आप। क्वेश्चन है तो इजी, लेकिन इसके ऑप्शन थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हो गए। अगला प्रश्न आपके सामने उन्होंने पूछा है, which of the following is not explicitly stated in the constitution but followed as a convention. देखो लिखा नहीं है संविधान में, पर ऐसा किया जाता है। क्या finance minister is to be a member of lower house? नहीं, जरूरी नहीं है कि फाइनेंस मिनिस्टर लो, लोकसभा से हो। प्रधानमंत्री has to resign if is loses majority in the lower house. ये ध्यान रखना, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा नहीं लिखा हुआ कि लोकसभा भंग होने पर प्रधानमंत्री इस्तीफा दे देगा, बट ऐसा किया जाता है। जैसे ही लोकसभा में बहुमत गिरी सरकार की, प्रधानमंत्री को इस्तीफा देना पड़ेगा। लिखा नहीं है बट ऐसा किया जाता है। तो इसका आंसर सही क्या है? ब्रावो। प्रधानमंत्री के इस्तीफे का मतलब पूरे कैबिनेट मंत्री का इस्तीफा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का इस्तीफा, रिजाइन करना पड़ेगा, यानी कि सरकार लोकसभा भंग हो जाएगी, सरकार गिर जाएगी। ओके, नेक्स्ट, ग्राम सभा। अब उन्होंने क्वेश्चन बोला है कि ग्राम सभा का मतलब बताओ। इसका मतलब क्या होता है? उस पंचायत के एरिया में जितने लोग रहते हैं वो ग्राम सभा है? नहीं, गलत। जो व्यक्ति डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी के द्वारा नोटिफाइड है वो ग्राम सभा है? नहीं बेटा। तो ध्यान रखना, ग्राम सभा का मतलब होता है किसी भी गांव में रहने वाले वो व्यक्ति, वो महिला पुरुष जिनका नाम वोटर लिस्ट में है, इलेक्टोरल रोल्स, ध्यान रखना, person registered in electoral rolls, मतलब जो जिनका नाम वोटर लिस्ट में है उस पंचायत से संबंधित गांव के लेवल पर, उससे ग्राम सभा बनती है। और फिर ग्राम सभा के लोग जो हैं ग्राम पंचायत का चुनाव करते हैं, यानी कि वो इलेक्ट करते हैं। ध्यान रखना, इसका आंसर क्या हो गया बच्चों, इसलिए चार्ली। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है, आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि which of the following observation about the provision of grants in aid in India is correct. तो ध्यान दें, अब उन्होंने बोला है कि आर्टिकल 275, ध्यान रखना यहां पर यह आर्टिकल 275 कहता है कि it is the duty of the central government to provide help financially. कैसी help? Financially to the state. राज्यों को मदद करने करना राज्य केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है, लेकिन क्या यहां सभी राज्यों को मदद करने की बात कही गई है? तो ध्यान रखना हर राज्य की मदद करेगा राज्य सरकार, ऐसा नहीं है। ये डिपेंड करता है जिसको जरूरत है उसकी हेल्प करना फाइनेंशियली। तो यहां पर ये एवरी वर्ड जो आ गया, इसलिए स्टेटमेंट गलत। अच्छा, अगला बोला है कि जो ग्रांट्स इन एड, ग्रांट्स का मतलब पैसा, परमिशन, एड माने हेल्प, तो ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होती है। नहीं बेटा, ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं होती, ये डिपेंड करता है कि किस राज्य को कितना पैसा दिया, किसी को कम भी दिया जा सकता है, किसी को ज्यादा भी दिया जा सकता है, ठीक है। तीसरा कह रहा है कि फाइनेंस कमीशन जो होता है ये इंश्योर कर, करता है, ये सुनिश्चित करता है कि जो हेल्प दी जा रही है वो हर राज्य को पहुंचे। नहीं, अगेन यहां पर एवरी स्टेट गलत हो गई, तीनों स्टेटमेंट गलत हो गई। क्यों गलत हुई? ये एवरी वर्ड की वजह से, यहां पर यूनिफॉर्म की वजह से, और यहां पर फिर से एवरी वर्ड की वजह से। तो इसलिए इसका आंसर है बच्चों डेल्टा। ध्यान देना, स्टेटमेंट देखने में, पढ़ने में सही लगती है, लेकिन एक वर्ड उस स्टेटमेंट को आंसर चेंज कर देता है। तो थोड़ा सा प्रिसाइज होकर के आपको पॉलिटी पढ़नी पड़ती है। ओके, नेक्स्ट, अगला प्रश्न है आपसे, प्रेसिडेंट, जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, MP, minister for the union. अब देखो यहां पर उन्होंने मेंशन किया है कि ये लोग जब शपथ लेते हैं तो किस चीज की शपथ लेते हैं। तो ध्यान रखना, जो राष्ट्रपति है बेटा, राष्ट्रपति शपथ लेता है संविधान की सुरक्षा करने की, प्रोटेक्ट करने की, उसको अपहोल्ड करने की, ठीक है। वहीं पर जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं वो शपथ लेते हैं किसकी, तो संविधान के प्रति वफादार रहने की, उसके प्रति वफादार एलिगेंस रहने की, विश्वास करने की। एमपी जो शपथ लेते हैं वो अपने कर्तव्यों का निर्वहन करेंगे फेथफुली, और मंत्री अप, अपनी गोपनीयता की शपथ लेता है। किसकी शपथ लेता है? गोपनीयता की। तो ये आपको ध्यान रखना है। शेड्यूल थर्ड, हमारे भारतीय संविधान के शेड्यूल थर्ड में ओथ एंड एफर्मेशंस के बारे में दिया हुआ है, और कौन क्या शपथ में बोलता है वो भी इसी में मेंशन है। तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो गया बच्चों ब्रावो। ओके, नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, इनमें से कौन सा गलत है? तो ध्यान दें, सुप्रीम कमांड हमारे डिफेंस फोर्सेस की राष्ट्रपति के पास है, बिल्कुल। इसका मतलब क्या है कि तीनों सेना प्रमुखों को राष्ट्रपति अपॉइंट करेगा। जब भी देश की इमरजेंसी लगेगी, नेशनल इमरजेंसी, लड़ाई होगी तो राष्ट्रपति नोटिफाई करेगा, एंड करनी होगी तो राष्ट्रपति एंड करेगा। दूसरा कह रहा है कि तीनों सेना प्रमुख जो होते हैं वो राष्ट्रपति के डायरेक्ट कंट्रोल में है। नो बेटा, ये गलत हो गया। डिफेंस मिनिस्टर के कंट्रोल में होंगे, राष्ट्रपति के डायरेक्ट कंट्रोल में नहीं है। इसका मतलब ऐसा नहीं है कि सर्जिकल स्ट्राइक या बालाकोट की जो स्ट्राइक हुई वो राष्ट्रपति को बता के हुई। अगर ऐसा होता तो यह स्टेटमेंट सही हो जाती। ये तीनों चीफ डायरेक्ट कंट्रोल में नहीं है राष्ट्रपति के। ओके, तो यहां पर उन्होंने नॉट करेक्ट पूछा था, इसलिए इसका आंसर हो गया बच्चों ब्रावो। हमें आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। ओके, चलिए इंटरस्टेट काउंसिल। अब देखो मैंने आपको आर्टिकल 263 पढ़ाया था, तो आर्टिकल 263 में मैंने आपको मेंशन किया था कि इंटरस्टेट काउंसिल में कौन-कौन आता है। तो यहां देख लेते हैं।
प्रधानमंत्री जी आएँगे, बिल्कुल, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री आएँगे, बिल्कुल सही। CM of union territories with legislation, मतलब जिन राज्यों में विधानसभाएँ हैं वहाँ के मुख्यमंत्री, बिल्कुल सही। एट क्या, हाँ ये गलत हो गया बेटा, आठ नहीं छह यूनियन कैबिनेट मंत्री होते हैं, तो ये थर्ड चौथा गलत हो गया। एडमिनिस्ट्रेटर्स यूनियन टेरिटरी के जहाँ लेजिस्लेशन है या नहीं है, ठीक है, तो इसके आंसर बेटा चार्ली है, ठीक है, इसमें चौथा नहीं होगा, वन टू थ्री फाइव। ये आप अपनी बुक में चेक करेंगे, मैंने आपको पेज नंबर भी बताया था। अंतरराज्यीय परिषद का निर्माण आर्टिकल 263 में राष्ट्रपति करता है, किसी भी राज्यों के बीच में विवादों को, मसलों को सुलझाने के लिए, बेहतर कोऑर्डिनेशन के लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे पूछा गया है कि chairman and deputy chairman of the Rajya Sabha are not the member of Rajya Sabha, और दूसरा कह रहा है, अच्छा देखो, जो डिप्टी चेयरमैन होता है और चेयरमैन होता है राज्यसभा के, वह राज्यसभा के मेंबर नहीं है। The chairman and deputy chairman of Rajya Sabha are not member of Rajya Sabha. तो बेटा ये तो पहली स्टेटमेंट तो गलत हो गई। चेयरमैन तो मेंबर नहीं होता, लेकिन डिप्टी चेयरमैन तो राज्यसभा का मेंबर होता है। ध्यान दो, चेयरमैन तो वाइस प्रेसिडेंट है, ठीक है, वह राज्यसभा का मेंबर नहीं है, लेकिन डिप्टी चेयरमैन तो होता है। तो पहली स्टेटमेंट हो गई गलत। ओके, अगला, while the nominated members of the parliament have no voting right in presidential election, they have right to vote. हाँ, अब देखो, जो राष्ट्रपति के इलेक्शन होते हैं, राष्ट्रपति के इलेक्शन में नॉमिनेटेड मेंबर नहीं आते, लेकिन जब रिमूवल की बात आती है किसकी, सॉरी वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में नॉमिनेटेड मेंबर्स आते हैं, तो ये सेकंड स्टेटमेंट सही है बेटा। दैट्स वाई इसका आंसर क्या हो जाएगा, ब्रावो। सेकंड स्टेटमेंट क्या हो गई बेटा, सही हो गई, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपसे प्रश्न पूछा गया है who elects the vice president, तो बहुत आसान है, वाइस प्रेसिडेंट में लोकसभा और राज्यसभा के सारे ही सदस्य आते हैं, आपको मैंने मेंशन किया था। तो इलेक्टोरल कॉलेज का मतलब क्या हुआ, निर्वाचक मंडल, यानी कि वोटर्स कौन होंगे, जिसमें सभी मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट। इसका आंसर क्या हो गया, चार्ली। पॉलिटी में बेटा लैंग्वेज का फर्क पड़ेगा, आपको उसकी भाषा पर को इंटरप्रेट करना पड़ेगा, डिकोड करना पड़ेगा कि वो आपसे पूछना क्या चाह रहा है और आपको क्या बता रहा है, क्या दिखा रहा है। तो अपने काम की चीजों पर ध्यान देना है आपको। यहाँ पर वो उपराष्ट्रपति के वोटर्स के बारे में पूछा है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था लोकसभा राज्यसभा के सभी सदस्य उपराष्ट्रपति के इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं। है कि प्रधानमंत्री जी ने प्रवासी भारतीय दिवस जो इंदौर में हुआ था, तो इसमें चीफ गेस्ट किसको बुलाया गया था, तो इसमें ध्यान रखना ये रा-, राष्ट्रपति ऑफ गायना के प्र-, राष्ट्रपति को बुलाया गया था, जिनका नाम है मोहम्मद इरफान अली, ठीक है ना। ये आपका करंट अफेयर्स बेस्ड क्वेश्चन है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि which, uh, state has won the United Nation Habitats, uh, World Habitat Award 2023 for, uh, जा-, जागा मिशन, ठीक है। तो अब देखो यहां पर इसका आंसर है बेटा उड़ीसा। ये जो आपका वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड 2023 है, जागा मिशन, ये किससे संबंधित है? वहां के स्लम एरिया को इंप्रूव करने को लेकर, स्लम एरिया को इंप्रूव करने से संबंधित ये अवार्ड उड़ीसा को मिला है, ठीक है ना, अपग्रेडेशन को लेकर के। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि who inaugurated the first STEM innovation and learning centre in Chennai, ठीक है, तो ध्यान रखना यूनेस्को। यहां पर स्टेम में एस का मतलब है साइंस, ठीक है, टी माने टेक्नोलॉजी, ओके, ई माने इंजीनियरिंग और एम माने मैथ्स। इन चार सेक्टर्स को जो है इनोवेट करने के लिए, नए नए मेथड्स को इंट्रोड्यूस करने के लिए ही एक यहां पर सेंटर का निर्माण किया गया है यूनेस्को के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है आपके सामने, यूनेस्को ने डिसाइड किया है कि 2023 जो है ये international day of education of to Afghan girls and women, ये तो ये कौन सा दिन है? तो ध्यान रखना, आपने अफगानिस्तान में सुना भी होगा, यहां की 80% <coughs> जो लड़कियां हैं वो स्कूल से बाहर हैं, तो उन पर्टिकुलर बच्चों की जो वहां की गर्ल्स हैं, लड़कियां हैं, उनको शिक्षा प्रदान करने के लिए एक मुहिम छेड़ी गई है यूनेस्को के द्वारा। तो इसी वजह से यूनेस्को के द्वारा जो है 24 जनवरी को ये डे सेलिब्रेट करने की बात कही गई है, international day for of education to Afghan girls. तो वहां की 80% जो बेटा लड़कियां हैं वो स्कूल के एजुकेशन से बाहर हैं, ठीक है ना, आप समझ पा रहे हैं वहां क्या सिनेरियो चल रहा है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, who is set to replace Jacinda Ardern as New Zealand's prime minister? Okay, तो ध्यान रखना it is its answer is Chris Hipkins, ठीक है ना, क्योंकि बाकी के जो ऑप्शन है ये सब उसके मंत्रिमंडल के मंत्री हैं, तो जो क्रिस हिपकिंस हैं वो इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न आपके सामने है, उन्होंने पूछा है कि विच कंट्री, कौन से देश की कंट्री, सॉरी, कौन से देश की पॉपुलेशन डिक्लाइन हुई है पहली बार इकसठ सालों में? तो ये आप तो बहुत ही चर्चा का कोई प्रश्न है, चाइना। चाइना में पॉपुलेशन पहली बार इकसठ साल में डिक्लाइन करी है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है आपके सामने, उन्होंने पूछा है who among the following was named as the president of COP 28 climate conference? तो अब देखो मैं आपको क्लियर कर देता हूं ये कोप क्या है। तो आपने एक संस्था का नाम सुना होगा UNFCCC, United Nation Framework Convention on Climate Change. तो इस, इस पर्टिकुलर संस्था, अंतर्राष्ट्रीय संस्था की एक सुप्रीम बॉडी है जिसका नाम है conference of parties, conference of parties. तो इस कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी की क्लाइमेट चेंज के ऊपर एक वार्षिक सम्मेलन होता है, एनुअल सेशन। तो उसी एनुअल सेशन को, ये जिस नंबर का, जिस संख्या का एनुअल सेशन होता है उसी को कोप 1 2 3 करते करते 27 28 कहा जाता है। तो जो कोप 27 है ये इजिप्ट में हुआ था, अब अगला जो 28 है ये यूएई में होने वाला है। कहां पर होने वाला है? यूएई में। तो यहां पूछा गया है कि किसको प्रेसिडेंट बनाया गया है, तो इसका सही आंसर है बेटा सुल्तान अल जबेर, ठीक है ना, क्योंकि ये यूएई में होने वाला है। ओके, चलिए आपको समझ में आया, कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन भी आपको यहां पे मिली है। प्रश्न है कि कौन से देश ने इनॉग्रेट किया है the Pokhral Pokhara region international airport with the support of China? तो इसका बेटा आंसर है नेपाल। चाइना ने नेपाल, चाइना की मदद से नेपाल ने एक एयरपोर्ट की स्थापना करी है, इनॉग्रेट किया है। ओके, नेक्स्ट अगला प्रश्न आपके सामने है, which of the following countries creates new ministry for indigenous people? तो ध्यान रखना ब्राजील ने अपने नेटिव लोगों के लिए एक अलग से जो है मंत्रालय का निर्माण किया है, अपने वहीं के नेटिव इंडिजिनस लोगों के लिए। चलिए आज की क्लास का लास्ट प्रश्न आपके सामने है, according to the World Bank which South Asian countries has the weakest economy? तो ये तो आपका अभी रिसेंट न्यूज में था, आपको आपने सुना होगा पाकिस्तान की इस समय जो डेटा निकाला गया है उसके हिसाब से सबसे वीकेस्ट इकोनॉमी कहां की चल रही है? पाकिस्तान की, ठीक है ना। तो ये आपके सामने बेटा मॉक टेस्ट पेपर्स के कुछ प्रश्न मैं आपके सामने लेकर आया था। तो उम्मीद कर रहा हूं कि आप जिस तरह से अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो मैंने जो मॉक टेस्ट पेपर्स आपके सामने रखा उससे आपके वो सारे सब्जेक्ट्स जीएस के रिवाइज हुए होंगे, और मैंने कोशिश करी है कि आपको प्रश्न का एक्सप्लेनेशन टू द पॉइंट रखूं और इतना रखूं कि आपकी चीजें क्लैरिफाई हो जाएं, ठीक है ना। तो आप मेरे संग ऐसे जुड़े रहें, मैं ऐसे ही आपके सामने और मॉक टेस्ट पेपर्स की सीरीज लेकर आता रहूंगा। जैसे जैसे मुझे बच्चों का सपोर्ट मिलेगा मैं वैसे वैसे और मुझे प्रेरणा मिलेगी ऐसी और वीडियोस बनाने की। आपसे यही गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचाएं, सो that हमें बेटा इंकरेजमेंट मिलता रहे। एंड आप सभी को आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। ऑल द वेरी बेस्ट। जय हिंद बच्चों।